यश कुमार की पत्नी और भोजपुरी अभिनेत्री निधि झा के पॉडकास्ट में Dimpal Singh कहती हैं कि Pawan Singh के तरफ से उनको ऑफर आया था, तब वो उनके गानों में डांस करने गई थी और फिल्मों में काम करने गई थी। और अब अगर Pawan Singh के तरफ से रिक्वेस्ट आता है और कहा जाता है कि आप आइए हमारे यहाँ काम करिए, अगर इज्जत से बुलाया जाएगा तो Dimpal Singh फिर से Pawan Singh के साथ काम करने जाएंगी। और उसके बाद Pawan Singh तक जब ये बात पहुंचती है तो Pawan Singh खुले मंच से कहते हैं कि Pawan Singh के इतना दिन खराब आ गई बा, और जो लोग ये कहते थे कि रउआ भीरी खड़ा होखे में हमार पैर कांपता, उ लोग आज कहता कि Pawan Singh के तरफ से ऑफर आई रहे। उ दिन भुला गईल जे हिंदी में भी भोजपुरी मिक्स करके कहत रहे कि हमरा रउआ भीरी खड़ा होखे में गोड़वा कांपता है, ई रहे वो लोग के हिंदी। आ उ लोग हमरा लगे आके कहता कि देखा अब ऑफर आवता और घरे घरे पॉडकास्ट बन गईल बटे आ लोग अपने मुंह से अपने मियाँ मिट्ठू बनता। यानी कि यश कुमार अपनी पत्नी के साथ एक पॉडकास्ट करते हैं और निधि झा जो है वो जो कि यश कुमार की पत्नी है वो उसमें एंकर की भूमिका में रहती हैं और वो ये यश कुमार से कई सवाल पूछती हैं, जिसमें यश कुमार भोजपुरी इंडस्ट्री में चल रहे जो तमाम चीजें हैं उसका खुलासा करते हैं कि किस तरीके से बड़े-बड़े सिंगरों की फिल्में पिट जाती हैं, दो करोड़ रुपए लगाकर फिल्म बनाई जाती है और वो फिल्म मात्र 25 लाख रुपए कमाती है। और बवाल तब हुआ जब निधि झा के पॉडकास्ट में Dimpal Singh की एंट्री हुई और Dimpal Singh आती हैं और कहती हैं कि Pawan Singh ने उनको बुलाया था और Pawan Singh ने उनको ऑफर किया था कि हमारे गाने में डांस करो। ये वही Dimpal Singh है जिसमें याद है गाना वो आज यह पांच के चल यह नाच के, उस गाने में उन्होंने अपना अभिनय किया। और उसके बाद अब Dimpal Singh Pawan Singh के ग्रुप से नाराज है और वो बता रही थी कि Pawan Singh से दिक्कत नहीं है, उनके चमचों से दिक्कत है। और ये दिक्कत इसलिए है कि Dimpal Singh ये कहती है कि Pawan Singh का तो बात मानिए, वो स्टार है, उनका बात मान लीजिए, लेकिन चमचों का भी बात मानना पड़ता है। चमचे फोन करके कहते हैं कि ऐसे ऐसे करे के बा, और आपने कह दिया कि ना नहीं खे मन करत, तो उसके बाद वो कहते हैं कि अच्छा ना करबू, ठीक बा रुका। फिर भैया के पास फोन जाता है, स्टार जी के पास, और उसके बाद कहा जाता है कि भैया हेकरा के गाना में से हटा दिया, हेकरा के फिल्म में से हटा दिया, और उसके बाद गाने फिल्म स्टेज शो तक से हटा दिया जाता है। ये वही Dimpal Singh है जो अपने भाई के शादी में वीडियो कॉल करती हैं और कहती हैं कि रउआ ना आई नहीं तो हमरा दिल पर बहुत जोर से चोट लागल है।
रुआ ना आई है तो हतना लोग के सामने हमारी बेइज्जती हो गई। उस मंच पर कल्लू भी मौजूद रहते हैं, उस मंच पर रितेश पांडे भी मौजूद रहते हैं और वीडियो कॉल पर Pawan Singh रहते हैं और उसके बाद कहते हैं कि का हो ना मनबू, मिलही के परी तारा से। और फिर वहां से भी विवाद होता है कि Pawan Singh और डिंपल का कुछ चल रहा है। और यह भी सवाल जब निधि झा डिंपल से पूछती हैं तो वो मुस्कुराने लगती हैं, कहती हैं कि जब बॉन्डिंग अच्छा हो जाता है तो चर्चा होने लगती है। लेकिन Dimpal Singh Pawan Singh पर आरोप भी लगाती हैं कि फिल्मों में से, गानों में से यूं निकाल दिया जाता है, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने उनके साथ क्यों काम कर लिया, आपने इनके साथ क्यों काम कर लिया। क्यों भाई, हम आपके गुलाम हो चुके हैं क्या? हम किसी और के साथ काम नहीं कर सकते क्या? इन तमाम चीजों को लेकर Dimpal Singh जो है वो Pawan Singh को जवाब दे रही थी। लेकिन जब बारी आई Pawan Singh की तो Pawan Singh ने इस तरीके से जवाब दिया कि अतना खराब दिन नहीं आई Pawan के कि केहू के जइहे बोलावे आ चाहे केहू के सामने घुटना टेके जइहे। Pawan के अतना दिन खराब नहीं आई कि केहू के जा सा कहस कि तू आवा हमरा गाना में काम कर ल। केहू हमरा भीरी खड़ा होके कहत रहे कि रउआ भीरी खड़ा होके में हमार गोरवा कांपता है। आज उ कहता कि Pawan Singh रिक्वेस्ट कैले रहे, अतना दिन खराब आ गई। और भोजपुरी का विवादों से रिश्ता नाता तो रहा है, हमने आपको पहले भी बताया था। भोजपुरी से विवाद खत्म कर दीजिए तो भोजपुरी फिल्म जो है वो खत्म हो जाएगा, भोजपुरी इंडस्ट्री खत्म हो जाएगी। भोजपुरी इंडस्ट्री में जिस तरीके से विवाद चलता है, अगर भोजपुरी इंडस्ट्री से विवाद को खत्म कर दीजिए तो पूरा का पूरा भोजपुरी इंडस्ट्री खत्म हो जाएगा, लेकिन विवाद खत्म नहीं होगा। कभी Pawan अक्षरा का विवाद, कभी Pawan खेसारी का विवाद, कभी खेसारी और आम्रपाली का विवाद, तो कभी किसी और किसी और का विवाद, कभी काजल राघवानी से विवाद, तो कभी अक्षरा सिंह और खेसारी का विवाद, तो कभी Pawan और डिंपल का विवाद, तो कभी Pawan और उनकी पत्नी ज्योति का विवाद। और विवादों से रिश्ता नाता नहीं रखिएगा तो फिर भोजपुरी इंडस्ट्री में ना गाने चलेंगे और ना ही फिल्में चलेंगी। भोजपुरी के तो जो छोटे-छोटे कलाकार हैं वो भी समझ गए हैं कि भोजपुरी में गाना लाइए और अपने जो को एक्टर है, जो महिला को एक्टर है, उनके साथ विवाद कर लीजिए, और जब विवाद करिएगा तब मजा आएगा, फिल्में चलने लगेंगी। और इसी वजह से भोजपुरी इंडस्ट्री विवादों में रहता ही रहता है। अब आगे देखिए क्या होगा। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने हमारे साथ और देखते रहे The India Top.